हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आईटीआई के Session 19-21 स्टूडेंट जिनका कि एग्ज़ाम जो आपका एक मार्च से होने वाला है। तो एक मार्च को जैसा कि आप लोग सभी को पता है कि आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर एक मार्च को होगा और दो और तीन मार्च को जो आपका प्रैक्टिकल होने वाला है, ट्रेड प्रैक्टिकल, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं कि इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो पेपर आपका एक मार्च को होने वाला है उसका प्रिपरेशन कैसे करें। जैसा कि आप लोग सभी को देख रहे हैं कि अभी जो टाइम जो आपका बहुत कम बचा हुआ है, दो और तीन दिन ही आपके पास है और उसके बाद आपका पेपर जो है वो होने वाला है। और पेपर जो होगा यहाँ पे ऑफलाइन मोड में होगा और आपके जो आईटीआई कॉलेज है आपका होम सेंटर रहेगा, ठीक है। तो अब बात करेंगे कि इंजीनियरिंग ड्राइंग में क्या चीज़ ऐसा हम लोग दो तीन दिन में कवर कर लें, ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने कि नहीं भी पढ़ाई किया है वो भी अच्छी तरह से पास हो जाएँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात हम लोग करेंगे आज, तो यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि हर एक साल यहाँ पे रिपीट होते हैं, हर एक साल कॉमन वो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यदि मेरे बताए हुए क्वेश्चन को आप लोग कवर कर लें तो आप लोग जो है इजीली इसको एग्जाम को जो है पास कर जाइएगा, आपको जो है इंजीनियरिंग ड्राइंग में आप लोग फेल नहीं होइएगा, ठीक है। क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग ही एक ऐसा पेपर है जिसमें ज़्यादातर स्टूडेंट जो वो फेल होते हैं। इसलिए मैं मेरा इस ये वीडियो बनाने का मोटिव ही यही है कि आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में कम समय में पास हो जाएँ। और आप लोगों को पता ही है कोरोना के वजह से जो लॉकडाउन हुआ था उसके वजह से यहाँ पे ज़्यादातर जो कॉलेज है उसमें अच्छी तरह से पढ़ाई जो है वो नहीं कराया गया बच्चों को। ज़्यादा कॉलेज जो बंद रहने की वजह से उनका सिलेबस जो वो कंप्लीट नहीं हो पाया। तो और ऐसे भी आईटीआई के बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर पढ़ते नहीं हैं, वो जब एग्ज़ाम आता है तभी थोड़ा बहुत वो देखते हैं, ठीक है। तो इसलिए भी ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं ये मेरे पास जो सॉल्व्ड पेपर है 2019 से लेके 2014 तक का इंजीनियरिंग ड्राइंग का, ठीक है। तो पहले बात मैं ये बता देना चाहता हूँ आपको कि आईटीआई में देखिए जो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट है उन्नीस इक्कीस सेशन का, उनका चाहे ट्रेड आपका फीटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, डीजल मैकेनिक्स हो, डीजल मैकेनिक्स तो जिनका था उनका एग्जाम हो चुका है, तो इलेक्ट्रीशियन और फीटर, तो ये दोनों ट्रेड के लिए जो है कॉमन क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में जो है सेम क्वेश्चन रहेगा क्योंकि आपका फर्स्ट ईयर का सिलेबस जो है वो सेम रहता है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम लोग यदि यहाँ पे देखें 2019 का पेपर हम लोग यहाँ पे एनालाइज करें तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 2019 के पेपर में आपका टोटल जो मार्क्स होता है वो 50 मार्क्स का आपका क्वेश्चन रहता है, ठीक है, 50 मार्क्स रहेगा और आपको यहाँ पे तीन घंटे जो दिए जाएंगे, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग में। और यदि हम लोग यहाँ पे देखें क्वेश्चंस तो यहाँ पे थ्री क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन आपका रहता है वो आपका जनरली रहता है आपका फ्री यहाँ पे मुक्त हस्त रेखाएं आपको बनाना रहता है, फ्री हैंड ड्राइंग रहता है, ठीक है, जो कि आपको फ्री हैंड ड्राइंग पहला क्वेश्चन आपका रहता है, जिसके अंतर्गत आपको दो यहाँ पे देख सकते हैं दो या चार क्वेश्चन इसके अंदर में रहता है, जिसमें कि जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार उन्नीस में आपको स्क्राइबर ड्रॉ करने के लिए बोला गया था, उसी तरह से यहाँ पे अदर ये सारा चीज़ है आपका, ठीक है, ये सारे जो क्वेश्चन हैं यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो इस बार जो आपका डीजल मैकेनिक्स का हुआ था उनको यहाँ पे जो बॉल पिन हैमर हो गया, हेक्सो हो गया, ये सारी चीज़ जो बनाने के लिए स्क्राइबर हो गया, ये सारा चीज़ उसको आउटसाइड माइक्रोमीटर हो गया, ये सारी चीज़ जो फ्री हैंड ड्राइंग में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, आउटसाइड माइक्रोमीटर हो गया, बर्नियर हो, बर्नियर कैलिपर हो गया, ये सारे चीज़ जो आपको यहाँ पे आपको जो है देख लेना है एक बार फ्री हैंड ड्राइंग जो है इसका। और यहाँ पे आपको जो हेक्सो है फ्रेम विथ फ्रेम, आपका बॉल पिन हैमर हो गया, ये सारी चीज़ का एक बार जो आपको ड्राइंग जो है वो देख लेना। आप ड्राइंग कहाँ से, फ्री हैंड ड्राइंग कहाँ से कवर करेंगे तो मैं वो भी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो देखिए ये वाला बुक जो आपको पास इंजीनियरिंग ड्राइंग का आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इसमें हम लोग यहाँ पे जब देखते हैं, हम आपको दिखा देते हैं कि इसमें फ्री ड्राइंग जो आपका फ्री हैंड ड्राइंग कहाँ पे दिया गया है, तो देख सकते हैं यहाँ पे जो आपका जो इसका चैप्टर नंबर नाइन जो आपका चैप्टर नंबर नाइन देख सकते हैं आप लोग, चैप्टर नंबर नाइन जो यहाँ पे फ्री हैंड स्केच दिया गया है आपका, ठीक है। इसमें से आप लोग सबसे पहला देख सकते हैं आउटसाइड माइक्रोमीटर यहाँ पे है, इसको एक बार आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आउटसाइड माइक्रोमीटर हो गया आपका। उसके बाद ये सारा चीज़ जो आपका एक इसमें से आउटसाइड माइक्रोमीटर एक इंपॉर्टेंट आपका, ठीक है। उसके बाद ये माइक्रोमीटर ये भी आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपको यहाँ पे वर्नियर कैलिपर दिया गया है, ठीक है। वर्नियर कैलिपर इसको भी आप लोग एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि ये सारा चीज़ जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं। उसके बाद हम लोग यदि नेक्स्ट बात करें तो इधर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको बॉल पिन हैमर वगैरह भी देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। स्लिप गेज हो गया, ये सारा चीज़ आप लोग इसको एक बार जो है बना लीजिएगा, क्योंकि इसमें से आपको क्वेश्चंस जो वो मिल जाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें से। देखिए यहाँ पे आपका जो स्क्राइबर दिया गया है, जो कि इस बार दो हज़ार उन आपका जो डीजल मैकेनिक्स का जो स्टूडेंट थे उनका जो एग्ज़ाम हो गया है इंजीनियरिंग ड्राइंग में, उसमें ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था आपका, ठीक है। तो ये सारे चीज़, और ये भी ब्लॉक भी उनको पूछा गया था, भी ब्लॉक बनाने के लिए भी बोला गया था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। और एक आउटसाइड माइक्रोमीटर, ये तीन चीज़ उनको पूछा गया था। तो इन्हीं में से एक क्वेश्चन जो आपका फ्री हैंड ड्राइंग का आएगा। और ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपका बॉल पिन हैमर है, बॉल पिन हैमर ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है, बॉल पिन हैमर, तो इसको भी आप लोग जो है एक तरह से अच्छी तरह से बना लीजिएगा। और फाइल, ठीक है। तो ये सारे चीज़ का आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा फ्री हैंड में। क्या चीज़ करना है आपको, आउटसाइड माइक्रोमीटर हो गया, बॉल पिन हैमर हो गया आपका, फाइल हो गया, हेक्सो हो गया, विथ फ्रेम हो गया, ठीक है, और स्क्राइबर हो गया आपका। और ये सारे चीज़ का जो आपको मेन मेन जो है इसमें आपको एक बार प्रैक्टिस कर लेना है फ्री हैंड ड्राइंग में, ठीक है। तो ये तो हो गया फ्री हैंड ड्राइंग। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यदि हम लोग देखें तो यहाँ पे 2019 में जो आपका बोल्ट व नट असेंबल करने के लिए बोला गया था आपका, ठीक है, स्क्वायर थ्रेड, तो असेंबल से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं, ठीक है, इस यहाँ पे असेंबल करने के लिए आपको बोला जा सकता है। और तीसरा क्वेश्चन जो रहता है वो आपका रहता है क्या चीज़, आपका यहाँ पे ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, क्योंकि ये जो आपका ज़्यादा मार्क्स का ये क्वेश्चन रहता है और ये क्वेश्चन जो हर एक साल पूछा ही जाता है। आप किसी भी क्वेश्चन, हम लोग यहाँ पे किसी भी सेट को उठा के लेंगे, उसमें एक क्वेश्चन ये रहेगा आपका और दूसरा क्वेश्चन जो रहेगा वो फ्री हैंड ड्राइंग रहेगा आपका, ठीक है, फ्री हैंड ड्राइंग और आपका जो हो गया दूसरा एक ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, ये दो क्वेश्चन जो है कॉमन है, ये हर एक साल पूछा जाता है। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे दो हज़ार अट्ठारह का पेपर हम लोग देख लेते हैं। 2018 के पेपर में भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे 2018 के पेपर में जो आपका ये जो हमारा यहाँ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन का यहाँ पे और यहाँ पे आइसोमेट्रिक दिया हुआ था और इसको ऑर्थोग्राफिक में कन्वर्ट करना था। ये जो है एक ही साल पूछा गया है, ज़्यादातर साल इस तरह के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ज़्यादातर साल जो आपके ये इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, आइसोमेट्रिक दिया रहता है, आपको ऑर्थोग्राफिक बनाना रहता है, ठीक है। तो इसको, इसका front view, side view, top view बनाना रहता है। इसको कैसे करना है तो इससे रिलेटेड वीडियो जो है आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। आप लोग उससे इस तरह के वीडियो को आप लोग हम उस वीडियो को देख के इस तरह के प्रॉब्लम को बनाने के लिए आप लोग सीख सकते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड बहुत सारा वीडियो जो मैंने अपलोड किया हुआ है, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया वो सारे क्वेश्चन जो हम लोग कवर कर चुके हैं हमारे चैनल पर। आपको जो प्ले लिस्ट में जाके वहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग का प्ले लिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हैं। तो ज़्यादातर जो है आपका इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और एक जो इंपॉर्टेंट और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका एलिप्स कंस्ट्रक्शन करने के लिए, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 2017 में आपका यहाँ पे पूछा गया है एलिप्स कंस्ट्रक्शन करने के लिए। ये क्वेश्चन जो आपका 2020 में भी डीजल मैकेनिक्स वालों को पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग एलिप्स कंस्ट्रक्शन करने के लिए अच्छी तरह से इसको आप लोग एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। यदि आपको नहीं आता है तो हमारे चैनल पे आपको इसका वीडियो मिल जाएगा, आप लोग इसको देख लीजिएगा। उसके बाद आपका समषष्ठभुज बनाने के लिए हो गया, पंचभुज बनाने के लिए, हेक्सागोन बनाने के लिए, ये क्वेश्चंस भी आपके जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग को ये तीन चार क्वेश्चन जो प्रैक्टिस कर लेना है। एलिप्स कंस्ट्रक्शन हो गया, चाहे आपका हेप्टागोन हो गया, पेंटागोन हो गया, हेक्सागोन हो गया, ठीक है। तो ये सारे चीज़ जो आपको बनाने के लिए आना चाहिए, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन जो आपको देखने के लिए मिल सकता है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका वो है आपका orthographic projection, front view, side view, top view बनाने के लिए। ये एक क्वेश्चन जो आपका रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और इसका वीडियो जो हमारे चैनल के आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से इसको देख के सीख सकते हैं front view, side view, top view बनाने के लिए, ठीक है। तो मेन जो आपका यहाँ पे इंजीनियरिंग ड्राइंग में आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको फ्री हैंड ड्राइंग जो है वो सीखना है। फ्री हैंड में आपको क्या क्या बनाना है, तो आउटसाइड माइक्रोमीटर हो गया आपका, बॉल पिन हैमर हो गया, हेक्सो हो गया आपका, जेनी कैलिपर हो गया, ठीक है, और आपका जो फाइल हो गया। तो ये सारे चीज़ जो आपको मेन मेन जो है उसको आपको एक बार ड्रॉ करके देख लेना है, फ्री हैंड ड्राइंग उसका सीख लेना है, ठीक है। उसके बाद नट और बोल्ट असेंबल करने के लिए आपको आना चाहिए। ये बहुत बार तो नहीं पूछा जाता है, पर हो सकता है इस बार पूछ दे, ठीक है। और आपका जो एलिप्स हो गया, पेंटागोन, हेप्टागोन, हेक्सागोन, ये सारे चीज़ बनाने के लिए आपको आना चाहिए। तो ये सारे चीज़ का वीडियो जो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से उसको कवर कर सकते हैं। अभी आपके पास टाइम है, दो तीन दिन है, दो तीन दिन जो है इसके लिए बहुत ही ज़्यादा है, आप लोग इसको कवर आराम से कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में फ्रंट व्यू, साइड व्यू और टॉप व्यू बनाने के लिए आना चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो है सभी स्टूडेंट को इसको बनाने के लिए आना चाहिए, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है इस बार भी आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, तो इस क्वेश्चन को कर लेना है। कैसे करना है यदि आपको नहीं पता, आपने कभी नहीं देखा है, तो भी आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। आपको जो है ये सारा कुछ बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। आप लोग front view, side view, top view बनाने के लिए आराम से सीख सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मैंने जो आपको बताया वो सारा चीज़ समझ में आ गया होगा, कैसे आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर जो है पास करना है। और यदि कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं जो है उसको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। या फिर आप लोग चाहते हैं कि किसी चीज़ के ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा, मैं उसको करने का कोशिश करूँगा। और एक चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, एक बार यहाँ पे जो अक्षरण करने के लिए भी पूछा जाता है, बहुत पहले 2016 में पूछा गया था, जैसे कि आप देख सकते हैं आपको honesty is the best policy, ठीक है। इसको अक्षरण करना था हमको, यहाँ पे अक्षरों की ऊंचाई दिया हुआ था 10 एम एम, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे अक्षरण करने के लिए भी हमारे चैनल पे आपको वीडियो बनाया गया था और सिखाया गया था कैसे अक्षरण किया जाता है, तो आप लोग इसको भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस जो आपको ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इससे अलग जो है कुछ भी यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा। तो इस इतने सारे क्वेश्चन को यदि आप लोग कर लेते हैं तो आप लोग आराम से इंजीनियरिंग ड्राइंग जो है पास कर जाइएगा। तो पहला क्वेश्चन क्या रहेगा आपका, फ्री हैंड ड्राइंग करने के लिए रहेगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन जो रहेगा आपका ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन से रहेगा, ये दो क्वेश्चन आपका मस्ट है। और तीसरा क्वेश्चन जो है उसके जगह पे आपको हो सकता है कि आपको एलिप्स बनाने दे दिया जाए, पेंटागोन बनाने दे दिया जाए, हेप्टागोन बनाने दे दिया जाए, या फिर आपको हो सकता है कि हेक्सागोन बनाने दे दिया जाए, या फिर आपको किसी का असेंबल करने के लिए, बोल्ट असेंबल करने के लिए, ये सारे चीज़ का ड्राइंग करने के लिए दिया जा सकता है, ठीक है। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन जो वो वेरी कर सकता है, पर फर्स्ट नंबर और जो आपका दो क्वेश्चन जो वो फिक्स रहेगा, फ्री हैंड रहेगा और एक आपका जो है ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन रहेगा, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा तथा ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। जिनका भी एक मार्च को एग्जाम है उनके साथ वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।